Hello friends, Sweta kitchen Masala में आप सभी का फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है प्याज के पकौड़े, जो कि बहुत ही आसान रेसिपी है। आप अच्छे से बना सकते हो, घर पे ट्राई कर सकते हो और बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी पकौड़ी बनती है। तो आपको बहुत ही आसान रेसिपी बताई हमने। तो यहाँ पर हमने इस पकौड़े को बनाने के लिए बेसन, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हरी मिर्च, जो कि आप जितना स्पाइसी चाहते हो उतना आप मिर्च डाल सकते हो, और नमक। यहाँ पर हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि इसको अच्छे से मिक्स कर सकें और पकौड़ी काफ़ी टेस्टी और कुरकुरी बन सके। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया था। इस तरह से पानी ऐड करने के बाद आप इस तरह से मिक्स कर लेंगे, जो कि आपकी पकौड़ी अच्छे से बन सके। यहाँ पर कुछ देर तक आप मिलाने के बाद कढ़ाई गरम करने के लिए रख देंगे। इस प्रकार से आप मिक्स करने के बाद आपका जो पकौड़े का होगा यहाँ पर दिखेगा। यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है, जो कि आप रिफाइंड ऑयल या सरसों के तेल में बना सकते हो। तो हम यहाँ पर एक एक करके पकौड़े को कढ़ाई में डालेंगे, जो कि अच्छे से फ्राई हो सके। तो यहाँ पर हमने फ्राई करने के लिए जो कि हमने बना कर रख दिया था प्याज और बेसन सारे मिक्स करके, तो यहाँ पर हमने एक पकौड़ा डाल दिया है। इसी तरह से हम सारे पकौड़े को डाल देंगे और धीमी आंच पर हम पका लेंगे। पकाने के बाद आपकी पकौड़े धीमी आंच पर अगर आप इस पकौड़े को बनाते हो तो आपकी पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी लगेंगे और बच्चों को और बड़ों को सबको पसंद आएंगे। तो प्लीज़ आप एक बार अपने घर पर ट्राई ज़रूर करें। यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया कलर आया हुआ है। तो आप इस तरह से अपने घर पे ट्राई कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि यहाँ कितना बढ़िया कलर आया हुआ है इस पकौड़े का। तो आप अपने घर पे ट्राई ज़रूर करें। इसी तरह की आसान रेसिपी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे पकौड़े कितने बढ़िया दिख रहे हैं और टेस्टी भी लगेंगे खाने के बाद। तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर करें अपने घर पे। बहुत ही आसान रेसिपी है, तो प्लीज़ घर पे बनाएं और सबको खिलाएं। तो यहाँ पर हमने प्याज के पकौड़े को तलने के लिए कुछ पक चुका है, तो यहाँ पर थोड़ी देर आप इसे पलट लें। तो यहाँ पर पलटने के बाद आपकी पकौड़ी बहुत ही जल्दी आपकी तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी पकौड़े बनकर तैयार हो चुकी है, जो कि एक बैच बन चुका है। तो यहाँ पर हम अपने पकौड़े को निकाल लेंगे।
प्याज की पकौड़े सभी को पसंद आती है, तो प्लीज़ आप भी ट्राई करें। तो यहाँ पर हमारे प्याज के पकौड़े बन चुके हैं और हम यहाँ पर आप थाली पे यहाँ पर हम निकाल रहे हैं। थाली में निकालने के बाद हम दूसरी बैच पकौड़े के डालेंगे, जो कि फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हम दूसरी बैच डाल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है। तो प्लीज़ आप भी ट्राई करें घर पे अपने। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस चैनल पर आपको बहुत ही आसान रेसिपी बताई जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारे पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। काफ़ी क्रिस्पी और यहाँ पर बढ़िया दिख रहा है। तो आप भी घर पर ट्राई करें। ये पकौड़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। और आप यहाँ पर चटनी यानी कि टोमेटो सॉस और या टमाटर धनिया की चटनी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया पकौड़ी बना हुआ है। तो प्लीज़ चैनल पर नए।